हेलो एवरीवन, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? I hope सब बढ़िया होगे, सब स्वस्थ होगे और सबकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही होगी। तो यहाँ पर देखो हम बात करने वाले नेवी की, और यार देखो मैं थोड़ा सा इनएक्टिव था पिछले कुछ समय से, लेकिन अभी से मैं प्रयास करूँगा कि आप लगातार एक्टिव रहूँ। आपको भी बहुत सारी चीज़ें बतानी है और आपका एग्ज़ाम नज़दीक ही है, ठीक है। लाइक इंग्लिश का हो गया, जीके का हो गया सबसे इंपॉर्टेंट, और एग्ज़ाम के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट बातें आपको सभी अभी यहाँ पर गाइड करनी है। तो सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, और जो लोग नए हो नेवी वालों सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम यहाँ पर कोस्ट गार्ड नेवी सभी बातें करने वाले हैं। तो जो सबसे अधिक आपके Doubt आ रहे थे नेवी में, वो आ रहे थे आपका एक Sectional Cut Off का, कि Sectional Cut Off होगी भी या नहीं होगी, और अगर होगी तो कितनी होगी। और अगला Doubt negative marking का, कि negative marking होगी या नहीं होगी नेवी के अग्निवीर, एसएसआर और एमआर। एमआर भी आप इसमें काउंट कर लेना, ठीक है। मेल फीमेल दोनों के लिए है, ऐसा नहीं केवल फीमेल के लिए या मेल के लिए है, सभी के लिए वीडियो है, क्योंकि यार आपका एग्जाम एक ही होगा, बस आपका ब्रांच अलग अलग होगा। तो ठीक है, सभी बातें करेंगे हम फटाफट। सबसे पहले देखो हम बात करते हैं negative marking की, जिसकी सबसे अधिक डिमांड थी और सबसे अधिक लोग इसमें कंफ्यूज हैं कि negative marking होगी या नहीं होगी। देखो जिन लोगों ने पहले नेवी का एग्ज़ाम दिया है उन्हें यार जो एक्चुअल सिचुएशन वो अच्छे से पता है कि सिचुएशन क्या होती है। मैं आपसे लगातार अभी भी कह रहा हूँ, फिजिकल पे फोकस कर लेना मेरे भाई, चाहे आप पढ़ाई थोड़ी कम करना लेकिन फिजिकल पे आप अधिक फोकस करना, क्योंकि इस बार क्या है, नेवी ने फिजिकल थोड़ा टफ कर दिया है, टाइम आपका तीस सेकंड घटा दिया है और पुशअप आपके दो बढ़ा दिए हैं। इसका मतलब साफ साफ दिख रहा है कि नेवी इस बार फिजिकल अच्छा खासा लेने वाली है। आपको यार एक तरीके से देखो सेवेंटी फाइव परसेंट लोग चार साल बाद बाहर होने वाले हैं, तो उन्हें ऐसे लोग चाहिए ना जो थोड़ा फिट रहे मेंटली फिजिकली हर तरीके से। तो इसके लिए देखो आप रेडी रहना। अगर देखो हम बात करें negative marking की, तो जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया उन्हें अच्छे से पता है वहाँ पे सिचुएशन क्या रहती है, वहाँ की हालत क्या रहती है। कोई भी negative marking आपके एग्ज़ाम में नहीं रहेगी, ठीक है। अगर अगर negative marking रख दी गई तो आपकी कट ऑफ बहुत डाउन हो जाएगी, और कट ऑफ इतनी डाउन होगी ना कि उन्हें खुद भी बताने में अच्छा नहीं लगेगा। तो कोई भी negative marking नेवी के एग्ज़ाम में नहीं होती है, ना पहले थी और ना अब होती है, ठीक है। नेवी का एग्ज़ाम पहले भी जब ऑफलाइन हो रहा था, देखो पहले में अब में अंतर है, ठीक है, हम पहले को नहीं लेकर चलेंगे, लेकिन पहले भी और अब भी, भी कोई भी negative marking एग्जाम में नहीं रहती है। आपके पास पूरे सौ क्वेश्चन रहेंगे और आप सौ में से पूरे सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। जो स्ट्रेटजी वाली वीडियो थी मैंने उसमें भी सेम बात कही थी कि आप पूरे सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अगर आप चालीस क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेते हो ना, तब भी यार अगर आप साठ क्वेश्चन तुक्का, देखो मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा आप पढ़ो मत तुक्का लगाओ, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा, बस मैं देखो यार आप एक तरीके से पर्सनली आपको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, कोई प्रोफेशनली नहीं, मैं आपको पर्सनली बताने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल प्लेटफॉर्म पब्लिक है। देखो अगर आप साठ क्वेश्चन तुक्का लगाओगे ना तो यार दस क्वेश्चन तो आपके तुक्का लग ही जाएंगे कम से कम। तो इसीलिए फिजिकल पे ज़्यादा फोकस करना और पढ़ाई के लिए भी यार वो चीज़ पढ़ना ना जो फिक्स हो और ईजिली एग्जाम में फंस जाए, ठीक है यार। तो ये देखो रही आपकी बात negative marking की, कोई भी negative marking आपके एग्जाम में नहीं रहेगी, आप पूरे सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो बिना किसी टेंशन के।
और अगर ऐसा कोई सीन रहता है तो आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा, इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोई भी negative marking नहीं रहेगी, वरना यार लड़के एग्ज़ाम पास ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है, कट ऑफ बहुत ही कम हो जाएगी। अब देखो अगर हम अगली बात करते हैं Sectional Cut Off की, इसका क्या सीन है। तो देखो जो आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम था, आप लोग को शायद नहीं पता होगा, पहली बार जो कट ऑफ थी Sectional Cut Off वो 9 नंबर रखी गई थी सारे सेक्शन में। और ये 9 नंबर सिर्फ पहली बार ऑनलाइन नहीं, जब ऑनलाइन से पहले एग्ज़ाम आपके ऑफलाइन हो रहे थे तभी भी ये सेम सीन था। जो आपकी Sectional Cut Off 9 नंबर रहती थी, ठीक है, 9 नंबर जो बंदा चारों एग्ज़ाम चारों सेक्शन में लाता था, और इसके अलावा जो ओवरऑल कट ऑफ थी वो किसी को क्लियर नहीं थी, लेकिन अराउंड 36 या 40 के हम मान सकते हैं। देखो देखो 36 तो आपकी 9 9 ही हो जाएगी, तो 36 या 40 हम मान सकते हैं। तो वहाँ पे देखो होता क्या था ना पहले कि जो बंदा चारों सेक्शन में 9 9 नंबर लाया है और जिसके 36 या 40 नंबर से ज़्यादा है उसको फिर वहाँ पर फिजिकल करवाया जाता था, ठीक है, फिजिकल उसको वहाँ होता था और उसको फिर वहाँ से मतलब मेडिकल वगैरह होता था। लेकिन अभी क्या है ना, अभी सब कुछ बदल गया है, अभी ऐसा कोई सीन नहीं होता है। पहले क्या था यार, पहले एडमिट कार्ड भी अच्छे खासे नंबर में आते थे, कोई दस हज़ार या वैकेंसी का चार टाइम वाला लफड़ा नहीं था। अब काफ़ी लोग बोल सकते हैं फिर से कि ऐसा कहीं नहीं लिखा कि एडमिट कार्ड सिर्फ दस हज़ार लोग आएगा। देखो मेरे भाई, नोटिफिकेशन पढ़ लेना, साफ साफ लिखा है कि जो आपकी टोटल वैकेंसी है उसका चार गुना एडमिट कार्ड हम भेजेंगे, चार गुना लोग को बुलाएंगे, ठीक है, फोर टाइम्स हम बुलाने वाले हैं। तो देखो अभी क्या है ना, अभी आप वहाँ पर जाओगे, एग्ज़ाम दोगे, एग्ज़ाम देने के बाद आपका रिजल्ट आपको नहीं बताया जाएगा, आप फेल हो या पास हो आपको नहीं बताया जाएगा, डायरेक्टली आपका फिजिकल करवा दिया जाएगा। और फिजिकल के बाद आपसे बोला जाएगा आप घर जाओ, इस डेट को, वो आपको डेट बता देंगे कि इस डेट को आपकी मेरिट लिस्ट आएगी और तभी आपके अकाउंट में आपका रिजल्ट शो होगा और उसी में मालूम चलेगा कि आप फेल हो या पास हो, ठीक है। इसका मतलब ये है कि कोई भी Sectional Cut Off नहीं रहती है। और जो रिजल्ट है पिछले तीन दो तीन वैकेंसी जो ऑफलाइन हुई है उसमें सिर्फ ओवरऑल कट ऑफ शो करती है, कोई भी Sectional Cut Off शो नहीं करती है। ऐसा एक भी केस देखने को नहीं मिला है कि बंदे के कट ऑफ से ज़्यादा नंबर और फेल हो, ऐसा कोई केस नहीं मिला है। कोई भी Sectional Cut Off नहीं होती मेरे भाई, ठीक है यार। इतने कम लोग को बुलाते हैं ना, अगर Sectional Cut Off रखेंगे तो कट ऑफ आपकी सौ में से तीस नंबर से नीचे पहुँच जाएगी, तीस नंबर तक कट ऑफ आपकी पहुँच जाएगी, ठीक है, ये हाल हो जाएगा अगर ये Sectional Cut Off हट लगा देंगे तो, ठीक है। तो ऐसा कोई देखो Sectional Cut Off रहने की एक वजह यह भी होती थी कि उन्हें कॉपी चेक करने में आसानी होती थी पहले ऑफलाइन एग्जाम में, और भी कई रीज़न थे। लेकिन अभी क्या है, अभी उन्हें ऑफलाइन एग्जाम में उनके पास इतने लोग नहीं रहते हैं कुछ Sectional Cut Off वगैरह रखें, तो Sectional Cut Off भी नहीं रहती। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप कोई एक सेक्शन को निगलेक्ट कर दो, किसी का मैथ्स वीक है तो किसी का रागा मतलब जीके वीक है, किसी का इंग्लिश तो किसी का फिजिक्स, सभी को पढ़ लेना, लेकिन इंग्लिश पर और जीके पर ज़्यादा फोकस करना, ये आपका आसान है, स्कोरिंग है। फिजिक्स यानी साइंस और मैथ्स पर चाहे तो कम फोकस करना, लेकिन पढ़ लेना, बिल्कुल ऐसा मत करना कि आप पढ़ के ही मत जाओ, ठीक है यार। तो Sectional Cut Off आपकी नहीं रहेगी, आप इसको लेकर परेशान मत होना बिल्कुल भी। और अगर कोई चेंज होता भी है तो वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा, बाकी ऐसा कोई सीन रहने वाला नहीं है।
और सबसे आखिरी Doubt देखो जो एग्जाम लेवल को लेकर रहता है कि पेपर कैसा है, क्या पेपर कठिन आ सकता है। देखो अगर पहले की बात करें, जो आपकी पहले दो तीन वैकेंसी अभी कोविड की कोविड के बीच हुई है ऑफलाइन, पेपर का लेवल यार बहुत ईजी था, ठीक है, और कट ऑफ भी कुछ खास नहीं रहती थी, लाइक यूपी कट ऑफ 45 के राउंड या इससे आसपास से कम ज़्यादा होती थी, फ्लक्चुएट देखो कट ऑफ होती रहती है। तो पेपर के लेवल की बात करें तो मैं तो बोलूँगा यार इस बार थोड़ा प्रिपेयर होकर जाना, क्योंकि आपका फिजिकल तो इन्होंने हार्ड किया है, लेकिन मेरे हिसाब से फिजिकल से और आपके रिटन एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। तो पेपर के लेवल आप आसान मान के चलो और चिल होकर अभी जितना आपके पास समय बचा हुआ है आप पढ़ाई करो। जीके के वीडियो यार मैं कल परसों तक आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, कुछ जो फिक्स टॉपिक है जीके में और इंग्लिश में आपको बता दूंगा, आप उसे पक्का पढ़ लेना। एग्जाम में डेफिनेटली वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। जिस बंदे ने नेवी का एग्जाम दिया है, कुछ बंदे अपने चैनल पर अभी भी होंगे, उनसे भी आप चाहे पूछ लेना comment बॉक्स में कि क्या ऐसा सच में है। कुछ टॉपिक्स जीके में फिक्स होते हैं, लाइक कैपिटल करेंसी हो गया, फुल फॉर्म हो गया, ठीक है। तो ये आपके देखो डाउट्स थे। इसके अलावा जो भी आपके Doubt है आप comment कर दो, ठीक है यार। मैं comment में अब सबका रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। अभी मैं थोड़ा सा एक्टिव रहूँगा क्योंकि यार आपके एग्जाम में बहुत ही कम समय बचा हुआ है, ठीक है। तो आप सभी को जय हिंद, जय भारत, और आप सभी अच्छे से पढ़ते रहो, ठीक है यार।